उत्रप्रदेश की बाहुबली नेता में शुमार पूर्व कैबिनेट मंत्री और कुंडा से निर्दलिय विधाय के रगुराज प्रताप सिंग राजा भहिया ने आज कुंडा विधान सभा के लिए एक बार फिर ना मंकन किया राजा भहिया सन 1993 से कुंडा विधान सभा में लगतार निर्दलिय विधाय के रूप में रिकौर्ड मतों से जीत कर इत्यास रचते हैं इस बार वो निर्दलिय के रूप में नहीं बलकि अपनी पार्टी जनसत्ता दल लोक तांत्रिक से अपनी उमीदवारी पेश कर रही हैं राजा भहिया कुंडा से लगता छे बार निर्दलिय विधाय के रूप में निर्वाचित होते आ रहे हैं राजा भहिया के साथ उनके दोनों बेटे भी उनका नामंकन कराने प्रताबगर पहुँचे राजा भहिया ने मीडिया से मखातिव होते हुए कहा कि कुंडा और ब उसे जीता इस बार डेल लाग के पार से जनता ने जिताने का मुझे फैसला किया है इस मौकि पर राजा भहिया के दोनों बेटे भी नामंकन कराने राजा भहिया के साथ पहुँचे राजा भहिया के दोनों बेटे भी मीडिया से मखातिब हुए राजा भहिया के बेटे प्रतापसिंग ने कहा कि वो शेत्र की जनता से चाहते हैं कि जिस तरह वो हमेशा अपनी सेवा का मौका राजा भाया को देते हैं वैसे ही इस बार अपना पूरा आशिरवात दे कर राजा भाया को जिता कर अपनी सेवा का मौका अवश्य दें जनता से अपील क्या करना चाह रहे हैं, किस तरीके की कैम्पेणिंग आप कर रहे हैं आप लगवाड़ी में यार। समर्थर की मांग करते हैं, समर्थर की मांग करते हैं, समर्थर मांग रहे हैं, लोगों की वीज पहुंच रहे हैं, प्रिशार करना जब ही आगा। क्या कहना चाहते हैं आप जन्ता से, कुंडा की जन्ता से, कि जो प्यार जो उसने जो उन्ने पिछले 25 तीस साथ से दे रहे हैं उसे ऐसी बैकरा रखें और हम भी अपना प्यार उनकी पतिप बैकरा रखें बहुत खुशी मैसूस हो रही है कि जनसत्ता दल इस बार चुनाव लड़ रही है और सबसे बहुत देखके बहुत पॉजिटिव आंसर मिल रहा है और कुंडा विधान सभा से तो डेल लाग पार काई नारी लगा रहे हैं सब तो पहली बार पार्टी से लड़े हैं लगाता निर्दली जुनाव जीते रहे हैं इसमें आप लोग क्या है पहली बार आप प्रचार कर रहे हैं इसमें हमारी तो कुछ उती भूमिका नहीं है सब आप लोग की है और पार्टी से लड़ने तो और अच्छे से लड़ना चाहिए तो आप भी प्रशार करने निकलते हैं प्रचार तो नहीं दूसरों के सुख दुख का हम बस हिस्सा बनते हैं यह आईडी नीचे कलो अधम कचेरह नहीं आ रहा है ठिक ठिक ठेंक्यू अब यह बोले हैं और आज पहली बार ऐसा होगा कि जब आप निर्दली जो है नमांकन आ इस नमांकन किया है चले इसबार जो है पालटी के जैटे रहने वाले हैं किस तरीके से आपने नंते हैं तर्ताभ कि प्रतिज़ेट के प्रतियाशी मैडन में ऊतरे हैं और जैता ने अपना मन बना रख़ा है कि और बड़ा रिकॉर्ड और बड़ा कि इतिमान इस ब dwell बना ईगा जीत का अंतर कितने होगा और कुंडा की जनता जो कहती है वो करती है। विशली वार का नारा था आपकी बार 1,00,000 पार। ये करके दिखा दिया 1,00,000 उद्वार नारा है आपकी बार 15,00,000 पार। तो वे जीनल ही जो लगातार 60 वार से अपना मारजिन स्वेम तोड गई है। नय रिकॉर्ड कायम कर र तो क्या-क्या एजंडे रहने वाले कितने सीटों पर जो है उत्तरप्देस में चुनाव रहा है लेकिन जनसीवा संकल पत्र हमारा है इसमें सभी विंदुनों के कवर किया गया है उसकी एक फोटोपपी हम आज दी से कल भर में आ रहा रही है यह बात करते हैं हमेसा कानून व्रस्थाची होगी यह क्या है राजनीत में यह कैसे बात क्या दोरा बात दंडक लेजाद होगा हम यह करें चुनाव है और चुनाव में हर्दर प्रत्याशी उतारते हैं